नमस्कार, BCN NEWS की खास पेशकश में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। साथ ही आप सभी दर्शकों को BCN NEWS की ओर से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। भारत में आज बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया। हर साल 26 जनवरी को देश का गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इस मौके पर देशवासियों का हर्षोल्लास देखने लायक होता है।
कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक पूरा भारत एक रंग में नजर आता है। हमारे इस गौरवशाली गणतंत्र का भी एक इतिहास है। गणतंत्र का सीधा मतलब है गण का तंत्र, यानी आम आदमी का तंत्र। इसके मायने हैं देश में रहने वाले लोगों की सर्वोच्च शक्ति और सही दिशा में उनका प्रयास देश की सूरत बदल सकता है।
तो गणतंत्र दिवस का खास अपना अलग महत्व है। क्यों मनाया जाता है गणतंत्र दिवस, आइए जानते हैं।
देश में संविधान की स्थापना दिवस के रूप में 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। भारत में 26 जनवरी 1950 को ही देश का संविधान लागू हुआ था। इस दिन भारत में भारत सरकार अधिनियम को निरस्त कर गए संविधान लागू करते हुए नए संविधान को पारित कर दिया गया। उसी के बाद हर साल 26 जनवरी के दिन को राष्ट्रीय पर्व के तौर पर मनाया जाता है।
साथ ही पहली बार 26 जनवरी को ही भारत को पूर्ण गणराज्य घोषित किया गया था।
बता दें कि सबसे पहले जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में भारत को पूर्ण गणराज्य का दर्जा दिलाने का प्रस्ताव पेश किया गया था, जिसे अंग्रेजों ने नामंजूर कर दिया था। इसके बाद 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस ने भारत को पूर्ण गणराज्य की घोषणा कर दी थी। संविधान निर्माण की शुरुआत 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, जिसे बनाने में कुल 2 साल 11 महीने और 18 दिन लग गए थे। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को सभापति को सौंप दिया गया, जिसके बाद 26 जनवरी 1950 को इसे आधिकारिक तौर पर लागू कर दिया गया। हमारा देश संविधान के मुताबिक ही चलता है।
हर साल 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के दिन होता है देश के शौर्य का प्रदर्शन।
गणतंत्र दिवस के मौके पर हर साल राजपथ पर सेना के अदम्य शौर्य का प्रदर्शन किया जाता है। भारत की तीनों सेनाएं इस मौके पर दुनिया को भारत की ताकत का एहसास कराती है। इस मौके पर अलग-अलग राज्यों की सांस्कृतिक झांकी निकलती है, जिसके जरिए यह बताने की कोशिश की जाती है कि विविधता में एकता ही भारत की पहचान है।
गणतंत्र का सीधा मतलब है गण का तंत्र, यानी आम आदमी का तंत्र। इसके मायने है देश में रहने वाले लोगों की सर्वोच्च शक्ति और सही दिशा में उनका प्रयास देश की सूरत बदल सकता है। तो खास पेशकश में वक्त हो चला यह रुकने का। देखते रहिए BCN NEWS.